ग्लूटन फ्री वीगन ग्रनोला पार बाजार में मिलनी कई बरी मुश्किल हो जाती है। आपको जानके हैरानी होगी कि ये घर पे बनाना बहुत ही असान है। ग्लूटन फ्री बार बनाने के लिए हम स्यूल का इस्तमाल करेंगे जिसे अमरंथ भी कहते हैं। उसके बाद हम एक कटोरी मुफली को नारियल तेल में डालकर उसको भी अच्छी तरह से भून लेंगे। अब इस भूनी हुई मुफली को हम मिक्सी में डालके अच्छी तरह से स्मूध कर लेंगे और उसका पीनट बटर बना लेंगे। अगर आपको अपनी बार में नारियल का स्वाद पसंद है तो दो बड़े चमच नारियल का पाउडर डाल दीजिए। बार्स को मीठा करने के लिए हमने चीनी का इस्तमाल नहीं किया। हमने इसमें खजूर का इस्तमाल किया है जिसकी हमने पेस्ट बना ली है। आप इसमें अपने मन पसंद ड्राइ फ्रूट भी डाल सकते हैं जैसे बादाम या काजू। अब एक बड़े बर्तन में ये सारे इंग्रीडियंट्स डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लिजिए। झाल प्राइए को ये बना प्राइए को ये झाल प्राइए ज़ना भी टूझ चित्वार बना प्राइए इस समय आप अपने मिक्स्चर को चक लीजिए अगर आपको इसमें मीठा कम लग रहा है तो थोड़ा सा खजूर का पेस्ट बना के और डाल दीजिए और अगर आपका मिक्स्चर ड्राइ है यानि कि अगर आप उसकी बार्ज नहीं बना पारे हतेलियों से तो आप इसमें थोड़ा सा पीनिट बटर और डाल दीजिए ये बार्ज 20 से 30 दिन तक भी खराब नहीं होगी अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे अपनी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आप इसे किसी और तरह से बनाते हैं तो हमें कॉमेंस में बताईएगा अगर आपको ये बताईएगा